नमस्कार बहुत स्वागत है आप सब का देखरें जोतिश जराहट के मैं हूँ आपके साथ आपका इस्टो फ्रेंड संतोशन तोशी मैंने अपना देड़ वर्ष पुराना एक वीडियो देखा और उस पे बहुत सारे कमेंट्स को मैंने फिल्टर किया ब्रहश्पति के बारे में ऐसी जानकारी जो किसी को भी पागल करतेगी यह उसका थंबनेल पर हमने बनाया और ऐसे करके हाथ किया है उस पिक्चर में तो मैंने पूरी वीडियो सुना दुबारा अपना अपना वक्त तब बे सुना और आप लोगों की कमेंट्स पढ़ा मैंने प्राब्लम कहा है जानते हैं प्राब्लम सिर्फ बंधन में है हमने अपनी सोच को एक बंधन दे दिया एक धारना बना लिया और वो एक अंतिम सत्य बना लिया वो एक अंतिम सत्य बना लिया कि बस ये जबकि इस प्रिथवी पर मृत्यु के अलावा कुछ भी सत्य है ही नहीं एक ही सत्य है वो है मृत्यु साश्वत नियम है सच बता रहा हूं सोच बदलिये आप प्रॉब्लम वहाँ है कि आपने बांध लिया ऐसे पिता ऐसे भाई ऐसे बहन ऐसे पत्नी ऐसे पती ऐसे आपने बांध लिया आपका एक दाइरा है वो सिर्फ आपका है इंडिविजुल है थोड़ी बहुत चीजे क अउमन होती है गलत है अगलत है समझे हम एक अलग सूतर अगर कुछ प्रतिपादित करते हमने इक अलग सूतर बताया है तो यार हमने कुछ बताया है हम देखे हैं हम पाई है तब बता रहे हैं नomy हमारे कल्ट्चर वहेली स्कूल में बि तो यह है कि, कब तक हम ऐसे आपपल पढ़ेंगे कभी तो ऐसे आर्मी पढ़ें, एन्द पढ़ें, अर्चर पढ़ें, धनुलोग विद्याधारी, एचीवोर पढ़ें, एकेवमेंट पढ़ें ऐसे खाली आपल रहेगा तो गलत है हमारा जोतिश खुला है मैं जहां तक बताया हूं उसके आगे भी आप बता सकते हैं हो सकता है आप इसे कोई और हमसे भी आगे का सोच ले हम स्वागत करेंगे न तो मैं जब आगे का सोच करके कुछ बताता हूं तो क्यूं किसी को लगता है कि अरे ये नए पढ़ों वो पढ़ों क्यूं वो ये कंतिम सकत्य वो क्या एकंतिम सक्त्य है किसी ने लिख दिया बस खतम उसके आगे कोई लिखन ही नहीं सकता कैसे क्या पता हम लिख रहे हों उसके आगे क्यों नहीं हो सकता है प्रॉब्लम कहा है क्यों भागते हो अपने आपको ज्यान की एक अंतिम सीमा पर ज्यान तो अनन्त है जैसे इश्वर अनन्त है हरी अनन्त हरी कथा अनन्ता तो पांधते क्यों हो भाई मैं हर उस बैज्ञानिक की विशे में सोचता हूँ जो कुछ अलग सोचकर पागल कहलाता था और जब कुछ खोज देता था तो लोग उसके बारे में पढ़ते थे कोर्स की किताबों में छब जाता था अलग करो ना कुछ कुछ नया क्यों नहीं करते हो किसने रोका है हमें क्यों रोकते हो जबर्दस्ती मैं दिखाऊंगा ना कि ब्रहश्पति ने सच में मृत्यु दिया है ब्रहश्पति के कारण मृत्यु मिल सकती है हर ग्रह मार सकता है हर ग्रहमार केश होता है कौन सी बहुत बड़ी बात है ज्यान भी हर कोई देता है लेकिन एक ज्यान देने के लिए ही बना है वो है ब्रहश्पति यह अंत्यम सत्य है और मैंने उस वीडियो में कहा है कि ज्यान हमें कब मिलता है जब हम विपत्ति में आते हैं, तो ब्रहाश्पति विपत्ति ज्ञान देने के लिए देता है, लेकिन दिया न विपत्ति, अब भले ही किसी ने किसी को हितार्थ मारा हो, लेकिन मारा न, मारा तो कहलायगा ही, और जो मारता हो अत्यारा होता है, अब भले ही उसको जश्टिफाई किया जाए अलग अंदाज में, तो मेरा जोदिश बहुत हटकर है, यह तो खेर एक अलग पार्ट का हमने बताया, शुक्र की दसा का फलाज हम बता रहे हैं, शुक्र अगर किसी की कुनली में है, यह भी एक अलग पार्ट है, इसको भी मैं अलग एक वीडियो के रूप में भी मैं पब्लिश करवाऊंगा, शुक्र की दसा किसी की भी कुनली में शुक्र की दसा चल रहे हो, तो उसका एक मन पचास साथ प्रतुशत एक पर्टिकुलर प्रभाव में चला जाएगा, एक पर्टिकुलर फिक्स नेचर में पचास साथ प्रतिशत मन चला जाता है जब एक नए ग्रह की दशा आती है जैसे मंगल खोब गुस्सा पैदा कर देता है सूर्य बाप बना करके छोड़ता है चंद्रमा के दशा में मात्रत भाव जगता है बुद्ध की दशा में बालत तो जगता है ब्रहश्पत की दशा में दरिनई जगती है तो शुक्र की दशा में रसिक मिजाजी जमता है जनमता है व्यक्ति थोड़ा सा रसिक मिजाज हो जाता है रसीला हो जाता है चुटीला हो जाता है नमकीन हो जाता है हसीन हो जाता है आकरशक हो जाता है उसके अंदर खिचाव आ जाता है जनरली एक hard and fast rule नहीं है जनरली आप देखेंगे कि किसी के साथ बैठना बहुत अच्छा लगा मतलब उसके हटने के बाद आप उसके बारे में सोचने को मजबूर हुए शुक्र है सामने वाले में दशा के रूप में अंतर दशा के रूप में प्रत्यंतर के रूप में किसी भी रूप में तो आपके प्रती लोगों की सोच थोड़ी सी sexual हो जाती है कोई आपको आप शुक्र की दशा में व्यक्ति sexually attract हो जाता है दोनों संदर्भों में आपको देखकर सामने वाला उस तरह का भाव पाले या किसी को देखकर आप वैसा भाव पाले दोनों संदर्भों में शुक्र ही है जो शुक्र शुक्र को attract कर जाता है शुक्र की दशा में व्यक्ति थोड़ा सा by nature खर्चिला हो जाता है शुक्र की दशा में शुक्र अच्छा होने पर व्यक्ति brand conscious हो जाता है उसको branded चीजें अच्छे लगने लग जाती है शुक्र की दशा में धन निवेश का विशेश लाव मिलता है शुक्र की दसा 20 साल की कुछ विशेश आपको युवा बना देती है आपके अंदर किशोरा वस्था जागरित हो जाता है व्यक्ति एक्स्ट्रा मेजटल अफेर्स की तरफ डीपली अट्रैक्ट होता है शुक्र की दसा में और अगर उसमें सनी और राहु आदि का प्रभाव होगा तो 100% वो होना ही होना फिर तो घटना घट जाती है शुक्र अपना काम करता है राहु शनी अपना काम करते है मित्रो कुंडली का विश्लेशन इतना अनिवार है जीवन में जितना की सांस लेना भगवान कसम अगर जोतिश से हम जानकारी ले ले तो जीवन इतना सुगम हो जाएगा कि व्यक्ति को ऐसे लगेगा कि जैसे वो बस इंजॉय कर रहा है लाइफ को क्योंकि सब प्री प्लैन्ड हो जाता है न तो हम तयार ही करके चलते हैं तो उसको दिक्कत कहा है मैं करफू लगने वाला है और आपने सावान घर में श्टोर कर लिया ता आप पर असर क्या पढ़ रहा है अराम से है और जिसने नहीं श्टूर किया जो प्लैन्ड नहीं है वो पीडित है वो परिशान है तो शुक्र बहुत प्लैन्ड कर देता है इस टाम मेटल अफेर्स की सांसे बहुत जादा होते है लड़की की अगर शुक्र की दशा है तो उसके जीवन में कोई बहुत बड़े उम्र का विक्ति आ सकता है बीस बाइस साल पच्चिस साल का अंतर प्लैन नैंटी परसेंट पॉसिबिल्टी है लड़की की अगर शुक्र की दशा चल रही है महिला की पुरुष के जन्मान के में शुक्र की दशा होने पर ऐसे ही बहुत बड़े उम्र की महिला के साथ संपर्क की संभावना वढ़ती है नब्वे प्रत्सक मामलों में शुक्र की पूरी दशा फिफ्टी फिफ्टी लेकर क्या आती है पचास पनद दस साल बहुत बढ़ियां दिखाती है दस साल बहुत भावनात्मक रूप से तोड़ती भी है शुक्र थोड़ा सा त्रिक भाव में आजाए तीन-छे-आठ बारह में तो डिप्रेशन और सुसाइटल थौट्स भी देता है शुक्र से सकरात्मक प्रभाव प्राप्त करने के लिए इस्त्री का सम्मान और इस्त्रियों का आदर के साथ साथ इस्त्रियों को उपहार देना एक उपाय के रूप तो तो तौर पर लिया जा सकता है यह आपके लिए शुक होगा तो इसे उपाय की रूप में कर लिजे और शुक्र की दशा का आनन्द उठाइए हमें अपना प्यार देते रहिए बहुत बहुत शुप काम नहें आने वाले कल की बहुत बहुत शुक्रिया थैंकियो सो मुच नमस्कार शिरा दे झाल सकते दोल नहेंकियो सब्सक्राइए झाल सब्सक्राइए झाल सकते बहुत टुक्राइए इस प्सक्राइए